नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनुज जैन और स्वागत है आपका adda247 में। पाकिस्तान से बड़ी खबर आ रही है, बलूच विद्रोहियों ने पाकिस्तानी फौज पर एक बड़ा हमला कर दिया है और उनका दावा है कि 100 से ज्यादा पाकिस्तानी फौजियों को मौत के घाट उतार दिया गया है। क्या है पूरा मामला, क्या है बलूच लिबरेशन आर्मी, कौन है बलूच विद्रोही, आइए डिटेल में समझते हैं। देखिए, बलूच लिबरेशन आर्मी एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो फोर्सफुली Balochistan को पाकिस्तान से अलग करना चाहती है। इनके कुछ ग्रीवियंसेस हैं, वो क्या ग्रीवियंसेस हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। फिलहाल मामला यह है कि दो मिलिट्री कैंप नुश्की और पंजगुर पर हमला हुआ है और उनका दावा है बलोच लिबरेशन आर्मी का कि 100 से ज्यादा सैनिकों को मौत के घाट उतारा गया है। उन्होंने प्रेस रिलीज जारी किया है और उन्होंने कहा है कि बड़े-बड़े कैंपों को पूरी तरह डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। बैकअप फोर्सेस पाकिस्तान की फोर्स की आ रही है, लेकिन पाकिस्तान जो बीएलए के फिदाइन है उनकी पोजीशन हल्की नहीं हो पा रही है। पाकिस्तान ने मीडिया पर बैन लगा दिया है कि इस मुद्दे पर पूरी रिपोर्टिंग ना की जाए, टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क को ब्लॉक कर दिया गया है और पूरी तरह से मीडिया का ब्लैकआउट कर दिया गया है, उस एरिया से कोई खबर नहीं आ रही है। दूसरे, पाकिस्तान के इंटर सर्विस पब्लिक रिलेशन जो कि आईएसआई का एक मीडिया विंग है, उनका दावा है कि ऐसा कोई बड़ा अटैक नहीं हुआ है, बहुत हल्की सी झड़प थी और उसको हमने रिपल्स कर दिया गया, इतने बड़े, इतनी बड़ी मौतों की खबर झूठ है। ये जिस ऑर्गेनाइजेशन पे हमला हुआ है उसका नाम है frontier corps. Frontier corps Pakistani army का ही एक एलाइड ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे आप इंडिया में समझ लीजिए बीएसएफ। बीएसएफ का, बीएसएफ और, अ, फ्रंटियर कॉर्प्स में फर्क इतना है कि बीएसएफ को लीड जो करता है एक सिविलियन IPS ऑफिसर करता है, जबकि फ्रंटियर कॉर्प्स का ऑफिसर पाकिस्तान की आर्मी का ही एक ऑफिसर होता है। तो पाकिस्तान की आर्मी का बहुत ही क्लोज्ड और एलाइड ऑर्गेनाइजेशन है फ्रंटियर कॉर्प्स, जिसका काम है बॉर्डर को मैन करना, ईरान वाले बॉर्डर को मैन करना। Balochistan में इसकी बहुत तगड़ी प्रेजेंस है जो कि, अ, पुलिसिंग में भी हेल्प करता है और इंसर्जेंसी वहां जो चल रही है अलगाववादी आंदोलन को रोकने में भी काम करता है। अब इससे पहले आगे बढ़े, मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक करके हमारा हौसला बढ़ाइए। आगे चलते हैं। देखिए, इन्होंने प्रेस रिलीज जारी किया है अपने टेलीग्राम चैनल पर, क्योंकि सभी सोशल मीडिया वेबसाइट से पीएलए को, बीएलए को बैन कर दिया गया है। बीएलए एक आतंकवादी संगठन है, यूएस, यूके और पाकिस्तान इसे आतंकवादी मानता है, तो इन, इनकी presence social media, Facebook, Twitter पे हो नहीं सकती। तो टेलीग्राम ही एकमात्र जगह बचती है जहां पर इनका ऑर्गेनाइजेशन रन कर सकता है, जो कि मालूम सबसे सीक्रेटिव वही है। तो उनके जो टेलीग्राम चैनल है, ये उसका मैं लिंक, मैंने उसको ज्वाइन कर लिया है और वहां से मैं ये निकाल कर लाया हूं कि जो उन्होंने प्रेस रिलीज जारी किया है। प्रेस रिलीज में उन्होंने कहा है कि हमने 45 लोगों को मार दिया गया है पहले कैंप में, ये पहले कैंप की खबर हो रही है। एफसी हेडक्वार्टर को पूरी तरह से उड़ा दिया है और बम भर के यानी एक्सप्लोसिव लेडन व्हीकल लेके हमने उसका मेन गेट उड़ाया, बाकी उसके बाद फिर आगे का रास्ता बाकी फिदाइन के लिए खोल दिया। फिदाइन मतलब आत्मघाती हमलावर, फिदाइन आत्मघाती।
सेल्फ डेड, जो, आ, जो खुद को ही घात पहुंचाकर दुनिया, दुनिया को जीतने निकल जाते हैं, मतलब अपनी जान की परवाह नहीं है, बम बांध के शरीर पे उड़ा देंगे, जैसे ह्यूमन और राजीव गांधी जी के साथ हुआ था, हमारे देश के भूतपूर्व प्रधानमंत्री। ह्यूमन बॉम्ब को आत्मघाती कहते हैं, वो बम बांध के खुद को उड़ा सकता है या फिर टिल डेथ वो लड़ेगा आत्मघाती। जैसे हमारे यहाँ जैसे last year, last to last year जब सर्जिकल सॉरी जो एयर स्ट्राइक हुई थी तो 45 हमारे बीएसएफ के जवानों को एक अहमद आदिल डार नाम के व्यक्ति ने उड़ा दिया था, आतंकवादी था वो, आत्मघाती हमलावर था, वो भी एक्सप्लोसिव से भरी हुई गाड़ी लेके, मारुति ऑल्टो लेके, अ, बीएसएफ के ट्रक से भिड़ गया था। तो ये उसका टेलीग्राम चैनल है। आगे चलते हैं, देखिए इसकी लोकेशन समझिए। ये जो है पाकिस्तान का Balochistan वाला रीजन है, ये जो लाल वाला जो एरिया मैंने मार्क कर रखा है ये है, अ, इसका नाम है, इसका नाम है नुश्की। ये नुश्की जगह है, यहाँ पर जो है पहला अटैक हुआ। ये इसको और डिटेल में देख लीजिए, ईरान के बॉर्डर से लगती हुई जगह है नुश्की, यहाँ पहला अटैक हुआ जहां 45 लोगों के मारे जाने की उन्होंने दावा किया है। और फिर दूसरी, दूसरा अटैक होता है, अ, पंजगुर में। पंजगुर में भी उन्होंने फिर दूसरा प्रेस रिलीज जारी किया कि वहां भी हमने 50 लोग मार दिए हैं, लार्ज एरिया कब्जा लिया है और आर्मी, आर्मी को उन्होंने एनसर्कल कर लिया है, एनिमी फोर्स बोल रहे हैं उसको, ऑक्यूपेशन फोर्स भी बोल रहे हैं। दो फिदाई मारे गए हैं, मजीद ब्रिगेड उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है बीएलए के अंदर, जो कि इस तरह के काम करती है, सेल्फ सेक्रीफाइस वाले यानी फिदाइन हमले करती है। और आर्मी ने are, enemy army by tightening their siege, और हमारे फिदाई पूरी ताकत से लड़ रहे हैं और आर्मी जो है हमारी है कि पी पाकिस्तानी आर्मी टाइट कर रही है, सीज को घेरेबंदी कर रही है और 6 घंटे हो गए लड़ाई अभी भी चल रही है। ये उनका, अ, टेलीग्राम चैनल है, यहाँ से उन्होंने ये अपनी प्रेस रिलीज जारी की है। दोनों कैंप्स के बीच में एफसी का जो कैंप है यानी फ्रंटियर कॉर्प्स पाकिस्तान की ऑर्गेनाइजेशन, दोनों में 7 घंटे की दूरी है, अलोंग the border है, ईरान वाले बॉर्डर पर लगता है। और ये बहुत ही सुरक्षा की दृष्टि से पाकिस्तान की फ्रंटियर कॉर्प्स का बहुत बड़े-बड़े कैंप्स थे यहाँ पर, वहां पर हमला हुआ है। ये इनकी लोकेशन आप ध्यान से समझ लीजिए। ये देखिए ईरान वाला बॉर्डर इधर की तरफ है, ईरान, ईरान के बॉर्डर से लगते लगते ही वहां पर हुआ है। और ये पंजगुर ग्वादर के बहुत पास है। ग्वादर वही जगह है जहां चाइना जो है, आ, बहुत बड़ा, ये जो ये वाला लोकेशन है ग्वादर, तो ग्वादर वही जगह है जहां पर पाकिस्तान बहुत बड़ा जो है पोर्ट बना रहा है चाइना की मदद से, चाइना की भीख की मदद से। देखिए उन्होंने एक वीडियो भी जारी किया कि अंदर से जहां फाइटिंग हो रही है, जहां उनके, अ, फिदायीन फंसे हुए हैं बीएलए के, Balochistan लिबरेशन आर्मी के, वहां से उन्होंने वीडियो अपना ऑडियो शेयर किया है, तो उसका उन्होंने वीडियो बनाकर भी अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर किया है। <clears throat> फिर फाइनली उनका एक प्रेस रिलीज आता है, उसके बाद वो बोलते हैं कि major part of Panjgur and Nushki military camps are still under control of BLA's Majeed Brigade. Baloch fighter have so far killed more than 100 enemy personnel. हमने 100 लोगों को मार दिया, ये उनका दावा है, वही दावे को रिपीट किया गया है।
<clears throat> और उसके बाद उन्होंने और डिटेल में इसने यहाँ पर डाला है कि ये एक सोलह घंटे से अभी तक ऑपरेशन चल रहा है। पंजगुर में फिदाई नुश्की वाला खत्म हो चुका है, नौ सेल्फ सेक्रीफाइसर्स मर चुके हैं, नौ फिदाइन की मौत हो चुकी है। अब ये उन्होंने उसके बाद फोटो जारी करके बताया कि ये नौ बंदे थे जिन्होंने पहला अटैक किया था नुश्की में, मुराद अजाओ वाली, इनके नाम जरूरी नहीं है, आप इनके नाम बाद में देख लीजिएगा स्क्रीनशॉट लेकर। ये उन्होंने दावा किया है, मतलब ओपनली कन्फ्रंट किया है, कोई छुप दबे छुपे नहीं किया अटैक। उन्होंने अपने नाम और फोटो के साथ उन लोगों के चेहरे जारी किए हैं। अब ये पाकिस्तान के सोशल मीडिया से ये कुछ खबरें मैंने निकाली हैं। ये पाकिस्तान जो पंज पंजगुर में जो ऑपरेशन चल रहा है उसमें आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान की आर्मी जो है हेलीकॉप्टर लेके हैवी गनशिप लेकर वहां पर अटैक करने जा रही है। तो जाहिर सी बात है पाकिस्तान की सेना का जो दावा है कि इतना बड़ा हमला नहीं है, कुछ भी नहीं है, वो बात वो दावा सच नहीं है। जरूर कुछ बड़ा हुआ है, पैंतालीस नहीं मरे होंगे तो तीस मरे होंगे, मरे जरूर होंगे। पाकिस्तान जो है अपने डेथ को कंसील करने में बहुत पहले से आगे। 99 वॉर में भी हमने देखा था कि उन्होंने अपने डेड सोल्जर्स को, डेड सोल्जर्स की बॉडी लेने से मना कर दिया था। तो, तो कुछ ना कुछ तो बड़ा हुआ है। देखते हैं पाकिस्तान ने और क्या दावा किया है। पाकिस्तान की मिलिट्री कहती है कि आर्म्ड एसिलियंट्स आए थे सिक्योरिटी फोर्स के कैंप Balochistan के प्रोविंस में, जहां बहुत भारी फायरिंग हुई और एटलीस्ट फोर टेररिस्ट मर गए, चार आतंकवादी मार दिए बीएलए के और एक सैनिक मारा है। पाकिस्तान ने अब तक एक डेथ डेड एक्नॉलेज किया है। जब ये शायद ऑपरेशन खत्म हो जाएगा तो पूरी फिगर निकल कर आएगी। आईएसपीआर का कहना है, जो इंटर आईएसआई का मीडिया विंग है, उन्होंने कहा both attacks were successfully repulsed, सफलतापूर्वक उन अटैक्स को रोक दिया गया है, आतंकवादियों को बहुत नुकसान पहुंचा है। चार सैनिक, चार टेररिस्ट और एक सैनिक मरे हैं। मैंने बताया कि और इंटरमिटेंट फायरिंग चल रही है, यानी रुक रुक के फायरिंग चल रही है। इमरान खान ने सुबह सुबह ट्वीट किया है, दस बज के बीस एम का है, कि हम अपने ब्रेव सिक्योरिटी पर्सनल को सैल्यूट करते हैं, टेररिस्ट आए थे। अगर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया है तो इसका मतलब मामला कुछ ज्यादा गंभीर है, इतनी छोटी बात नहीं है, एक आदमी नहीं मारा गया है। कैंप पर जो अटैक था वाकई बहुत भारी था। हो सकता है कि उन पाकिस्तान की कैजुअलिटीज वाकई में इतनी कम हुई हो, लेकिन अटैक, इस अटैक का मैग्नीट्यूड बहुत ज्यादा था, इस बात से जाहिर हो रहा है। अब ये हमला जो हुआ है ये एक महीने के अंदर, पिछले तीस दिनों के अंदर दूसरा हमला है। पिछले महीने जनवरी में भी हमने देखा था कि सिक्योरिटी पॉइंट का एक चेक पॉइंट है केच डिस्ट्रिक्ट में। केच किधर है ये देखिए, ग्वादर के एकदम पास जो है, बिल्कुल ग्वादर डिस्ट्रिक्ट से लगा हुआ डिस्ट्रिक्ट है ये केच डिस्ट्रिक्ट। यहां पर भी अटैक हुआ था, चेक पॉइंट था सिक्योरिटी फोर्स का, पाकिस्तानी मिलिट्री का, वहां पर भी वहां पर भी अटैक हुआ था और दस पाकिस्तान की फौज के लोग मारे गए थे। और <clears throat> ये कई न्यूज़पेपर में, अल जजीरा में, वेस्टर्न न्यूज में बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा जोर शोर से ये खबर पब्लिश हुई थी। ये मैंने आपको लोकेशन दिखाई थी यहाँ पे। देखिए <clears throat> Pakistan में अब चल क्या रहा है ये समझने की बारी है कि ये कौन लोग हैं बलोच लिबरेशन आर्मी वाले, Balochistan को क्यों आजाद कराना चाहते हैं पाकिस्तान से, Balochistan का मतलब क्या है, वो कौन सा एरिया है, हम समझने की कोशिश करेंगे। बहरहाल दस साल हो गए हैं कि पाकिस्तान में जो इथनिक माइनॉरिटी है, बलोच लोग जो हैं, बलोच जनजाति के लोग या जाति के लोग या बलोच किस्म के जो लोग हैं वो पाकिस्तान से अलग होना चाहते हैं। 10 साल से सैन्य विद्रोह, आर्म्ड मिलिटेंसी चल रही है वहां पर। पाकिस्तान, ये वाला जो रीजन है, देखिए पाकिस्तान का सबसे बड़ा एरिया वाइज सबसे बड़ा जो प्रांत है, सबसे बड़ा जो स्टेट है, प्रोविंस है, वो Balochistan है। लेकिन यहाँ पर पॉपुलेशन सबसे कम रहती है। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन रहती है पंजाब में, लगभग 70% of the nation's population live in Punjab only. Pakistan का वेस्टर्न पंजाब जिसकी राजधानी लाहौर है। और Balochistan सबसे कम आबादी वाला एरिया है। वजह यहाँ की जो टेरेन है, ज्योग्राफी है, रगेड है, एरिड माउंटेन है, सूखे पहाड़ हैं, नदी कोई बहती नहीं, रेगिस्तान भी नहीं है, सूखे पहाड़ हैं। और दूसरी बात, इस वजह से आबादी कम है। आबादी कम की वजह से वहां पर इतनी डेंसिटी में ह्यूमन डेवलपमेंट नहीं हो पाया है। वहां पर गरीबी बहुत ज्यादा है, लोगों पे खाने का पैसा नहीं है, स्कूल नहीं है, कॉलेज नहीं है। और मेडिवल टाइम्स में, ऑलमोस्ट मेडिवल टाइम्स में, अगर आप डॉक्यूमेंट्री देखेंगे Balochistan की या पाकिस्तान के ट्रैवलर्स जो कभी यूट्यूब चैनल पर आप देखते होंगे कि जो ट्रैवल व्लॉग्स होते हैं, तो आपको दिखाई देगा कि बिल्कुल वास्ट स्वैथ्स ऑफ टेरिटरी है, बिल्कुल मेडिवल टाइम्स में आप पहुंच गए हैं। इतनी गरीबी में, भुखमरी में लोग रह रहे हैं, इतनी गरीबी है। देखिए इस फोटोग्राफ में हम इंटरनेट से निकाल के लाया हूं कि पाकिस्तान में गरीबी है। ये <clears throat> वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने फूड कैंप लगाया था, वहां का फोटो है। पाकिस्तान के सबसे गरीब और पुअर मार्जिनलाइज लोग यहाँ पे रहते हैं। चाइना ने 46 बिलियन का इन्वेस्टमेंट किया है, 46 बिलियन, 46 बिलियन का इन्वेस्टमेंट किया है। और वो, वो जो पाकिस्तान में सीपीईसी बना रहा है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जो कि, अ, अपने पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर से होते होते ग्वादर पोर्ट तक जाएगा। और पाकिस्तान को, चाइना को हॉट वाटर पोर्ट की तलाश थी बहुत समय से, तो उसके लिए चाइना अब तक 46 बिलियन डॉलर लगा चुका है, क्योंकि उस सीपीईसी कॉरिडोर का बहुत बड़ा हिस्सा Balochistan से होकर जाता है। Balochistan को आतंकवादी संगठन मानता है पाकिस्तान, जाहिर सी बातें मानेगा, उनके इतने बंदे मार दिए। यूनाइटेड किंगडम और यूएस ने भी इसको आतंकवादी संगठन माना है। और सबसे बड़ा सेपरेटिस्ट ग्रुप है, मतलब सेपरेटिस्ट ग्रुप और भी हैं, लेकिन बीएलए सबसे पावरफुल, सबसे इफेक्टिव, सबसे खूंखार ग्रुप है। 2000 से <clears throat> दो, सन 2000 से ये खतरनाक अटैक करता आ रहा है मिलिट्री पर, पुलिस पर, जर्नलिस्ट पर, सिविलियन पर, एजुकेशन इंस्टीट्यूट पर। क्या है इनकी मांगे? देखिए ये जो है कलात स्टेट हुआ करता था Balochistan. Balochistan को पहले कलात कहते थे। कलात के एक राजा होते थे, प्रिंसली स्टेट, जैसे आपको पॉलिटी में आप पढ़ेंगे, हिस्ट्री में पढ़ेंगे, मॉडर्न हिस्ट्री में, इंडिया में बहुत सारे प्रिंसली स्टेट थे। इस तरह पाकिस्तान वाली साइड पर भी प्रिंसली स्टेट थे। ये कलात स्टेट के राजा के परिवार के बंदे हैं, इनका नाम है मीर सुलेमान दाऊद जान। इनकी फैमिली ने जो बाद में मर्जर कर लिया था पाकिस्तान से, तो Balochistan जो कि एक किंगली प्रिंसली स्टेट था वो पाकिस्तान का हिस्सा बन गया था। आज वो उनका ये कहना है, उनके जो वंशज हैं उनका ये कहना है मीर दाऊद सुलेमान दाऊद जान का, कि अगर रेफरेंडम, रेफरेंडम हो जाए, जनमत संग्रह हो जाए, जनमत संग्रह, जनमत संग्रह हो जाए तो 90 परसेंट बलूचिस्तानी लोग जो हैं वो पाकिस्तान से अलग होने का दावा कर देंगे। देखिए कितनी बड़ी विडंबना है, पाकिस्तान कश्मीर में जनमत संग्रह चाहता है, Balochistan में नहीं चाहता है। तो Balochistan में पाकिस्तान के साथ वही समस्या आ रही है जो कि पाकिस्तान भारत के लिए कश्मीर में पैदा करने की कोशिश करता है। तो ये स्थिति है। अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि क्या वो कारण है जिस वजह से पाकिस्तान के Balochistan प्रोविंस में इतनी भयानक इंसर्जेंसी चल रही है, इतनी वायलेंट इंसर्जेंसी चल रही है कि रुक रुक कर रुक रुक कर पाकिस्तान की सिविलियन पर, पाकिस्तान की मिलिट्री पर, पाकिस्तान के जर्नलिस्ट पर बलोच लिबरेटर्स, बलोच आतंकवादी अटैक करते रहते हैं। वजह सीधी सी है कि यहाँ इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत कम हुआ है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट कम किस लिए हुआ है? क्योंकि एक मैंने आपको बताया कि इतना वो थिनली पॉपुलेटेड एरिया है कि इतनी इतनी ज़्यादा पेनिट्रेशन वहाँ पर नहीं सम, करना संभव नहीं है स्कूल की, कॉलेज की एजुकेशन से, और यही सबकी जड़ है। इस वजह से क्या होता है कि वहाँ गैस की रेवेन्यू तो मिलती है, आप ये मत समझिएगा कि सूखा सड़ा एरिया है तो वहाँ कुछ होता हुआ नहीं है, वहाँ पर नेचुरल रिसोर्सेज में वो एरिया बहुत ज्यादा रिच है गैस के लिए, और वहाँ पे सीमेंट बनाने के लिए जो जी कच्चा माल होता है वो वहाँ बहुत अच्छी अच्छे अमाउंट में वहाँ उपलब्ध है। रीजनल इनइक्वालिटी, तो गैस की रेवेन्यू पाकिस्तान की सेंट्रल गवर्नमेंट जो है ना वो शेयर नहीं करती है, कम से कम करती है। ज्यादातर प्रॉफिट और प्रोसीड्स जो है पंजाब प्रांत में चले जाते हैं और यहाँ की जनता को मिलता है बाबा जी का ठुल्लू। ग्वादर पोर्ट बना रहा है चाइना पाकिस्तान में, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का हिस्सा होगा और मैंने बताया 46 बिलियन का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है। उसमें भी जो मैन पावर की जरूरत पड़ेगी, मजदूरों की जरूरत पड़ेगी, जो इंटेलेक्चुअल लोगों की जरूरत पड़ेगी, वो सब के सब चाइना चाइना से आ रहे हैं। उसमें भी इनको कुछ नहीं मिलने वाला, ना कोई नौकरी में शेयर हाथ आने वाला, और जो भी इकोनॉमिक प्रोग्रेस होगी वो पा, पाकिस्तान के पंजाब से आए हुए लोगों की, सेठों की होगी। इसमें Balochistan के लोकल जनता को कुछ भी नहीं मिलने वाला है। दूसरी बात यह कि दूसरे क्योंकि यहाँ पर लेबर की शॉर्टेज है तो दूसरे स्टेट से, सिंध से, खैबर पख्तूनख्वा से, पंजाब से ये लोग आकर नौकरी करते हैं। Balochistan के लोग चूंकि वहां पे टेक्नोलॉजिकली वो स्किल्ड लेबर नहीं है, उनको वो योग्यताएं नहीं है, इस वजह से भी वो एरिया पिछड़ा हुआ है। इस वजह से ये लोग भी अपने आप को आइसोलेटेड महसूस करते हैं। एजुकेशनल इश्यूज मैंने बताया, स्कूलों और कॉलेजों का पेनिट्रेशन बहुत कम है। ये एग्जाम के लिहाज से अब जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आ रहा है, ये व्यक्ति हैं, इनका नाम है अहमद अकबर बुगती। अकबर बुगती Balochistan में पीसफुल जो थे आंदोलन चलाते थे, उनकी मौत जब 2006 में हुई तब से जो है ये आंदोलन बहुत ज्यादा वायलेंट हो गया। इनको कहा जाता है, इनके बेटे का ऐसा दावा है कि ब्रह्मदग मुर्गी, ब्रह्मदाग बुगती उन व्यक्ति का नाम है, इनके बेटे का, अकबर बुगती का, कि पाकिस्तान की फौज ने इनको हेलीकॉप्टर में बिठाकर ऊपर से नीचे फेंक के मार डाला था। तो ये वो वजह थी कि ये वो पॉइंट था जहां से ये पूरा आंदोलन नॉन वायलेंट से वायलेंट हो गया।
इसी प्रकार ये वीडियो को समाप्त करते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि टारगेट फिफ्थ जून हमारा बैच स्टार्ट हो गया है, पेड बैच है, 12 फरवरी से स्टार्ट होने जा रहा है, ज्यादा दिन नहीं बचे हैं, जल्दी से जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। बहुत सारे फायदे मिलेंगे आपको इसमें, 450 घंटों से ज्यादा की two way interactive live classes मिलेंगी। आप कितने भी डाउट हमारे एक्सपर्ट से पूछ सकते हैं, ये फ्री वीडियोस में आपके पास ज्यादा मौका नहीं होता अपने डाउट पूछने का, और वो वीडियो बाद में आपको फ्रीली रिकॉर्डेड तरीके से अवेलेबल होंगे दोबारा सुनने के लिए, ताकि आप क्विक क्विक रिवीजन कर सकें। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए, जरा डिटेल पाइए। आगे बढ़ते हैं। देखिए इस समय सिलेबस पर जितने भी कोर्सेज हैं सब पर भारी छूट चल रही है, 77% की छूट चल रही है। अगर आप मेरा ये कोड यूज करते हैं Y442, और ये आपको कोड कहाँ यूज करना है, जो पेमेंट पेज है जब आप चेकआउट करेंगे तो वहां पर आपको मेरा ऑफर वाले कॉलम में Y442 लगा देना है, ये वाला कोड। और देखिए ये जो कोड उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए का है, ये आपको मिलेगा सिर्फ 4,599 में। आपको ये अमाउंट पे नहीं करनी है, आपको 15,399 का डिस्काउंट मिल जाएगा, जो कि भारी डिस्काउंट है। तो आज ही तुरंत ही ये कोर्स परचेज कीजिए और ये बिल्कुल ऑफर कोड लगाना मत भूलिएगा। ये को, ये कोड बहुत समय तक वैलिड नहीं रहेगा, जल्द, जितना जल्दी हो सकेंगे आप अपनी सीट रिजर्व कर सकेंगे। ठीक है, धन्यवाद।